जिसका नाम है chisel rect. तो अब देखिए chisel rect क्या करता है। सबसे पहले हमें एक मॉडल की ज़रूरत होगी, तो हम हमेशा की तरह लाइट बॉक्स में चलेंगे और यहाँ से जो भी हमारे पास में मॉडल होगा उसको हम डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। तो आज हम कौन सा मॉडल लाने वाले हैं, देखिए ज्वेलरी का एक यहाँ पर ग्रुप है। डबल क्लिक करेंगे, यहाँ से कौन सा मॉडल मिल सकता है। चलो ये मॉडल डबल क्लिक करते हैं और इसको ओपन करते हैं। तो हमारे पास में एक रिंग ओपन हो गई है। अब हमें ब्रश लोड करना है चिसेल नाम का, तो बी फॉर ब्रश और सी फॉर चिसेल। तो यहाँ पर देखिए आपको एक chisel rect नाम का ब्रश मिलेगा, इसका कोड है आर। अगर आप आर प्रेस करते हो तो ये ब्रश आपका लोड हो जाएगा, या फिर आप इस पर माउस से क्लिक भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देखिए हमारा जो करंट ब्रश है इस समय chisel rect करंट ब्रश है। इसमें बहुत सारी स्ट्रोक यहाँ ऊपर आप देखो इसकी सेल्फ में पड़े हुए हैं, आप इसको स्लाइड कर सकते हो। तो ये मैकेनिकल टाइप के कुछ स्ट्रक्चर हैं, गियर स्ट्रक्चर, जिनको जल्दी से आप यहाँ पर यहाँ से अप्रोच कर सकते हो। अगर इसको आप बनाओगे तो बहुत सारा टाइम लगेगा, तो उसकी ज़रूरत नहीं है बनाने की। तो अब देखो यहाँ से कोई भी स्ट्रोक को आप क्लिक कर सकते हो, ये स्ट्रोक क्लिक हो गया। अब अगर हमें इसको बनाना है तो हम यहाँ पर फ्लैट एरिया में देखो, इसके लिए ध्यान ये रखना है कि फ्लैट एरिया होना चाहिए, उसके उसमें ये जल्दी अच्छे से काम करेगा। और ऐसा नहीं है कि फ्लैट में, ये कर्व में भी काम करेगा। देखिए हम कराते पहले फ्लैट एरिया में, तो आई थिंक हमारा सेंटर जो है वो ये होगा। इसको अगर हम क्लिक करके ऐसा ड्रैग करते हैं बाहर तो देखो वो डिज़ाइन बन गया। पर प्रॉब्लम ये है कि ये डिज़ाइन आप देखो ये इतनी ज़्यादा हाइट नहीं है इसमें, जबकि हमारे मॉडल में बहुत बड़ी हाइट आ रही। तो हम अंडू कर लेते हैं यहाँ पर और यू प्रेस करते हैं, क्योंकि यहाँ पर जी इंटेंसिटी हमें कम करनी, ब्रश की इंटेंसिटी कम करनी है, ब्रश की स्ट्रेंथ कम करनी है, ताकि वो मेस को बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ ना उठाए। तो ये देखिए जी इंटेंसिटी यहाँ से भी आप कम कर सकते हो, इसको ड्रैग करते हैं बहुत कम। दोबारा से एक बार ट्राई कर लेते हैं, तो देखो आया है पर बहुत हल्का आया है, ये देख सकते हैं आप, ये देखिए ये। तो हम फिर से अंडू करेंगे, इसको अभी और बढ़ाने की ज़रूरत है। तो ये आपको हिट एंड ट्राई करते रहना है जब आपका लगे कि नहीं ये हमारा फिट है। देखिए ये हमारे पास में सही है ये। तो जल्दी से हमने एक स्ट्रक्चर इसके ऊपर बना लिया है। फिर से देख सकते हैं यहाँ पर और भी हमारे पास में ऑप्शन है। लेट्स की ये वाला ऑप्शन है, इसको इसको यूज़ करते हैं अगर, तो फिर से हमें जाना पड़ेगा इस फ्लैट सरफेस के ऊपर और हमने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप किया कुछ इस टाइप से। आपको अगर ज़्यादा ऊपर उठाना है तो इसकी इंटेंसिटी को थोड़ा सा और बढ़ाना पड़ेगा ये, और हम फिर से क्लिक करके उसको यहाँ पर ड्रैग करके बना सकते हैं। तो अब देखो कि वो मॉडल आपने जल्दी से बना लिया। अब यहाँ से कोई मॉडल अगर है हम इसको फिर से ड्रॉ करते हैं। लेट्स की ये वाला मॉडल है, हमको ये वाला ड्रॉ करना है, लेट्स ये ड्रॉ करना है। अब हमें दोनों साइड में ड्रॉ करना है। तो देखिए ये यहाँ से सिमेट्री ऑन है तो आप अगर ड्रॉ करोगे तो सिमेट्री आपकी साथ में चलेगी, आप इसको देख सकते हैं। और ये दोनों साइड में बन रहा है। सबसे ख़ास बात ये है कि जो भी स्ट्रक्चर है ना, हमारे इस ओरिजिनल मेन बॉडी के साथ में, मेन मेस के साथ में ये देखिए जुड़े हुए बन रहे हैं। ये देखिए, ऐसा नहीं कि बाद में इनको जोड़ना पड़ेगा, देखिए कितने आसानी से ये जोड़ के बन रहे हैं। तो अब हमें यहाँ पर और दूसरा कोई मॉडल उठा सकते हैं ये, और इसको भी बना सकते हैं। अंडू कर लेते हैं इसको। इस पूरे मॉडल को हम चाहें इसके ऊपर फिट कर लें तो आप यहाँ से ट्रांसफॉर्म में जाएंगे और यहाँ से देखिए रेडियल सिमेट्री, इसको क्लिक कर देंगे। तो रेडियल सिमेट्री हमको कौन सी एक्सिस में चाहिए, तो एक्सिस आप देख सकते हो यहाँ से इस जगह से ये आपको एक लाइन दिखाई दे रही है, वाई लाइन हमारी, ये जो ग्रीन लाइन होती है इसको वाई एक्सिस बोलते हैं। तो वाई एक्सिस के अराउंड में हमको इसमें रेडियल ब्रश चलाना है। तो रेडियल ब्रश तो ऑन है पर एक्सिस यहाँ से वाई लेना है, जेड नहीं लेना है, ठीक है। और ये कितने स्ट्रोक आएंगे, आठ स्ट्रोक आएंगे। तो आप ये देखिए यहाँ पर गिन सकते हैं आठ स्ट्रोक हैं। कम ज़्यादा करना है तो आप यहाँ से स्ट्रोक को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। चलो इसको ड्रॉ करते हैं। तो जैसे हम ड्रॉ करेंगे हमारे पास जो भी ऊपर से हमने स्ट्रक्चर सिलेक्ट किया था वो स्ट्रक्चर हमने यहाँ पर बना लिया है। इंटेंसिटी इसकी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं, हल्की सी ऊपर। अभी फिर से स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं तो आप देखोगे वो स्ट्रक्चर बन गया है। आप यही स्ट्रक्चर ऐसा कर सकते हो कि ऑल्ट प्रेस करके कर सकते हो। ऑल्ट से रिवर्स हो जाता है ब्रश का जो भी एक्शन होता है, तो ऑल्ट प्रेस करके अगर चलाएंगे तो यही हम नीचे की तरफ सरफेस को ले जा सकते हैं। देखिए नीचे की सरफेस गई है। अगर हम ऊपर की तरफ लाना चाहते हैं तो ऑल्ट को प्रेस नहीं करना है आपको, जस्ट सिंपल आपको ऐसा ड्रैग कर देना है। तो देखिए कितने अच्छे से और कितनी जल्दी से हम अपना डिज़ाइन क्लियर कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो इसके पास में अभी और देखेंगे बहुत सारे यहाँ पर इसके ब्रश के स्ट्रोक हैं। और कोई दूसरा ट्राई करना चाहते हैं हम तो जस्ट एक ये वाला भी है, या फिर ये ये को जीरो फोर करके आ रहा है, हम इसको भी ट्राई करना चाहते हैं। और ब्रश का साइज़ एस प्रेस करेंगे, ब्रश का साइज़ थोड़ा छोटा करेंगे और यहाँ पर देखिए हम ऐसा ड्रॉ कर रहे हैं। अभी ये बहुत देखो रफ आ रही है यहाँ पर सरफेस, है ना। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसको हाई डिवीजन करने के लिए कंट्रोल डी प्रेस कर दो, एक दो तीन, हमने थ्री टाइम्स कर दिया है। अभी फिर से करते हैं तो देखिए अब जो डिज़ाइन है हमारा कितना क्लियर आ रहा है। पहले क्लियर क्यों नहीं आ रहा था, क्योंकि हमारे पास डिवीजन्स कम थे। पर अभी इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है जिसकी वजह से सरफेस कुछ ज़्यादा बाहर निकल रही है। तो मंडू करेंगे, जी इंटेंसिटी जो थी वो थोड़ी सी कम करेंगे, उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। ये देखिए अब कितना साफ़ सुथरा बन के आ रहा है। लेकिन बीच में ये जो काफ़ी सारा गैप है, आप चाहते हो कि ये गैप थोड़ा सा और कम होना चाहिए, तो आप ट्रांसफॉर्म में जाके जो रेडियल में आपके पास ऑप्शन आ रहा आठ, इसको बढ़ा सकते हैं। लेट्स हम यहाँ पर सोलह करना चाहते हैं, सिक्सटीन, तो देखिए काफ़ी पास पास में अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ये तो ये हमारा एक स्ट्रक्चर बन रहा है इस तरह से। इस साइड में अगर हम कुछ यूज़ करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये स्ट्रक्चर हमारा काफ़ी अच्छा बन चुका है। बीच बीच में यहाँ पर हमें कुछ चाहिए होगा, डिवीजन्स तो हमने बढ़ा रखे हैं, ये यहाँ पर कुछ और पैटर्न है उनको भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इनको यूज़ करना है, आप इनको यूज़ करिए। तो देखिए यहाँ पर ये पैटर्न है, इस पैटर्न को हम इस ये बीच वाले जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर कुछ यूज़ करना चाहते हैं इस टाइप से, यहाँ पर भी और ये अंदर भी। तो ये कितना शानदार सा डिज़ाइन बनाते जा रहे हैं। इसके कॉर्नर बहुत ज़्यादा रफ हुए हैं तो आप शिफ्ट बटन प्रेस करके कॉर्नर पे ये स्मूथ कर सकते हो ये। तो ये आपके पास एक रिंग बन गई और इतना शानदार डिज़ाइन बना है रिंग का, आप खुद देख सकते हो। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इस chisel brush का यूज़ कर सकते हैं। चिसेल रेक्ट में बहुत सारे स्ट्रोक हैं इसके, उन स्ट्रोक का हमने यूज़ किया, आल्ट के साथ यूज़ किया, विदा, विदाउट ऑल्ट यूज़ किया। ऑल्ट के साथ यूज़ करोगे सरफेस आपकी नीचे की तरफ पुश करेगा जो भी स्ट्रक्चर लिया होगा उसके अकॉर्डिंग, और अगर आल्ट प्रेस नहीं कर रहे हो तो सरफेस को ऊपर की तरफ ये एक्सट्रूड कर देगा। अ, अगर शिफ्ट के साथ में ब्रश चलाते हो तो ये स्मूथ करेगा। देखिए यहाँ पर ये स्मूथ कर रहा है, ये यहाँ पर भी। और अगर शिफ्ट के साथ नहीं चलाते हो तो स्मूथ नहीं करेगा, राइट। आप ट्रांसफॉर्म के साथ चला रहे हो, रेडियल के साथ में ये चला रहे हो तो और अच्छे रिजल्ट हमको यहाँ पर मिल रहे हैं। तो हमने देखा कि किस तरह से chisel rect brush का हम लोगों ने यूज़ किया है। तो आज हम chisel brush की जो जितनी भी ब्रशेस थे चिसेल नाम से वो सारे हमने ख़त्म कर लिए। एक बार रिपीट कर देते हैं, बी और सी। देखिए चिसेल हमने कवर कर लिया है, चिसेल थ्री डी कवर कर लिया है जिसमें बॉडी के, ह्यूमन बॉडी के पार्ट, नोज़, ईयर वगैरह मिलते हैं। चिसेल क्रीचर को कवर कर लिया है जिसमें हमें एनिमल के नोज़, ईयर वगैरह बॉडी के पार्ट मिल जाते हैं और उससे हम कुछ भी स्कल्प्ट कर सकते हैं। आज हमने कवर किया है चिसेल रेक्टेंगल, जो कि आपने अभी देखा ही है। पिछले वीडियो आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक। तब तक के लिए हम क्या करते हैं, इसको बंद करते हैं और आपका काम है चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट ज़रूर करना आपको अगर किसी भी स्पेशल टॉपिक पर वीडियो चाहिए। तब तक के लिए थैंक यू।